Hello everyone, welcome back to my YouTube channel GeographicALLY. आज के इस वीडियो सेशन में हम लोग Remote Sensing की सीरीज़ स्टार्ट करेंगे। Remote Sensing से related various topics, various main topics हम लोग पूरे इस सीरीज़ में कवर करेंगे। आज का जो पहला टॉपिक है वो है meaning, definition and process of remote sensing. Video start करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। साथ ही साथ वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और मेरे Telegram Channel को ज्वाइन करना ना भूलें, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। ओके, तो डेफिनेशन क्या है Remote Sensing की, Meaning क्या है Remote Sensing का, इसको हम लोग देखते हैं। Meaning, रिमोट का मतलब होता है फार अवे, मतलब जो कि दूर है, और सेकेंड वर्ड सेंसिंग, उसका मतलब है टू परसीव या टू एक्वायर। जो Remote Sensing है ये वर्ड पहली बार 1960s में यूज़ किया गया था, ये आपको ध्यान रखना है। अब Remote Sensing बेसिकली है क्या? देखिए, Remote Sensing, रिमोट का मतलब जो होता है जैसे कोई चीज़ दूर हो, ठीक है, और बिना उसके टच में, बिना उसे उसके कांटेक्ट में जो चीज़ दूर है उसके बारे में जब हम लोग कोई इन्फॉर्मेशन एक्वायर करते हैं तो उसको हम लोग Remote Sensing बोलते हैं। जैसे हमारी आँखें, our eyes, these are also are example of remote sensing. हम लोग जो देखते हैं वो हम लोग के डायरेक्ट टच में तो नहीं है, वो दूर है, ओके, और हम लोग अपनी आँखों को यूज़ करके उसको देख रहे हैं और जो चीज़ देख रहे हैं उसकी, उसके, उसके बारे में या उसकी जो इन्फॉर्मेशन है उसको अपने दिमाग में एक्वायर कर रहे हैं, ओके। तो this is also an example of remote sensing. So geospatial technology में Remote Sensing का मतलब क्या है? It is a technique, okay, it is a science और एन आर्ट, ओके। ये साइंस भी है और एक आर्ट भी है, इसको दोनों ही हेडिंग्स में रखा जाता है। Remote sensing is a science and sometimes an art, and it is a technique that is used to collect data about the earth without taking a physical sample of the earth surface. जैसे कि मैंने बताया था कि बिना उसके फिजिकल कांटेक्ट में आ करके हम लोग किसी भी एक एरिया की इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं, डेटा गैदर करते हैं, उसी को Remote Sensing कहते हैं। और ये जो इन्फॉर्मेशन है इसको हम लोग कलेक्ट कैसे करेंगे? इसको हम लोग कैमरास को यूज़ करके, सैटेलाइट्स को यूज़ करके, okay, ground based platforms, air based platforms को, एयरक्राफ्ट्स को यूज़ करके, इन सब चीज़ों को यूज़ करके हम लोग किसी भी एरिया की इन्फॉर्मेशन बिना उसके टच में आए कर सकते हैं, एक्वायर कर सकते हैं, ओके। तो ये तो था Remote Sensing का Meaning और डेफिनेशन, क्या होता है बेसिकली Remote Sensing. तो हम लोग देखेंगे Process, कंपोनेंट्स और Stages of Remote Sensing. अगर आपके क्वेश्चन में Process पूछा गया तब भी आपको यही लिखना है, कंपोनेंट्स तब भी यही, और Stages तब भी यही आपको लिखना है कि क्या है वर्किंग की, मतलब Remote Sensing का क्या टेक्निक है, कैसे ये काम करता है, इसको हम लोग साथ जितने भी स्टेप्स हैं हमारे उनको एक एक करके डिस्कस करेंगे। सो जो पूरा Process है Remote Sensing का, इसको हम लोग सेवन स्टेप्स में डिवाइड करते हैं, ओके। कहीं कहीं मतलब ज़्यादातर सेवन स्टेप्स में ही डिवाइड किया गया है, ठीक है, कुछ और सब डिविजन्स हो सकते हैं, ठीक। पहला Process है एनर्जी सोर्स और एलिमिनेशन, ठीक है, जो Process ए है, then radiation and interaction with atmosphere, then interaction with target, then recording of energy by sensors, then Fifth step transmission, reception and processing. Sixth step interpretation and analysis, and last step is application of the collected data. ये सारे प्रोसेसेस हम लोग इस पूरे फिगर को यूज़ करके बता सकते हैं। अगर आपका ये क्वेश्चन आया है तो आप ये मान के चलो आपको ये डायग्राम और ये सारे स्टेप्स लिखने ही पड़ेंगे। ओके, अब इन सारे स्टेप्स को हम लोग एक एक करके डिस्कस करेंगे डिटेल में। ओके, लेकिन इस प्रोसेस को समझने से पहले सबसे पहले हम लोग को ये समझना पड़ेगा कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी की फिजिक्स क्या है। What is electromagnetic energy? Because ये पूरा Remote Sensing का जो प्रोसेस है ये टोटली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी पर बेस्ड है। ओके, तो Remote Sensing में जो हम लोग एनर्जी यूज़ करते हैं वो सन की एनर्जी यूज़ करते हैं, ठीक। और जो सन की एनर्जी है, ओके, सन से जो एनर्जी निकलती है उसमें मैग्नेटिक और इलेक्ट्रिक दोनों कंपोनेंट्स होते हैं और ये दोनों कंपोनेंट्स आपस में परपेंडिकुलरली ऑक्सीलेट करते हैं या परपेंडिकुलरली प्रोपोगेट करते हैं। जैसे कि आप इस फिगर में देख सकते हैं कि इलेक्ट्रिक कंपोनेंट और मैग्नेटिक कंपोनेंट के बीच का जो एंगल है वो 90 डिग्री का है। Okay, that means they are propagating perpendicular to each other. तो इस फॉर्म ऑफ एनर्जी को हम लोग इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी बोलते हैं, जिसमें ऐसी एनर्जी जिसमें इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट और मैग्नेटिक कंपोनेंट दोनों आपस में परपेंडिकुलर डायरेक्शन में प्रोपोगेट करते हैं। अब ये जो है ये वेव फॉर्म में ट्रांस ट्रांसमिट करती है, सो इसका वेवलेंथ भी होगा, इसकी फ्रीक्वेंसी भी होगी, ओके, इसके एम्पलीट्यूड भी होंगे। तो वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी के हिसाब से इन इन रेडिएशंस को, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस में हम लोगों ने बहुत सारे डिविजन्स कर रखे हैं, जैसे radio waves, microwaves, infrared rays, visible light, UV rays, X rays and gamma rays. इनको भी हम लोग आगे देखेंगे। सो, इस पूरे Electromagnetic Spectrum में, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी में एक कुछ ही पोर्शन होता है जो हमारी आँखों से देखा जा सकता है, ठीक है, उसको हम लोग विजिबल पार्ट बोलते हैं या visible spectrum of electromagnetic energy बोलते हैं। और ये जो visible part of electromagnetic spectrum होता है इसमें सेवन कलर्स देखे जाते हैं, ठीक है, जिसका नाम है विबग्योर, यानी violet, indigo, blue, green, yellow और ऑरेंज एंड रेड, जिसको हम लोग रेनबो कलर्स भी बोलते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट टू विजिबल स्पेक्ट्रम होता है उसको हम लोग इंफ्रारेड बैंड बोलते हैं, जो कि ह्यूमन आईज से तो विजिबल नहीं है, लेकिन जो Remote Sensing में जो सेंसर्स हम लोग यूज़ करते हैं वो इंफ्रारेड बैंड्स को रिकॉग्नाइज कर लेते हैं, कर सकते हैं। ओके, सो अगर हम लोग ये पूछा जाए कि Remote Sensing में कौन सा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी का कंपोनेंट यूज़ करते हैं हम लोग, so we use visible light and infrared band of electromagnetic spectrum in process of remote sensing. So इस फिगर में जो हम लोग देख सकते हैं कि पूरा Electromagnetic Spectrum बना हुआ है, जिसमें जो गामा रेज है उनका वेवलेंथ बहुत कम है लेकिन फ्रीक्वेंसी बहुत ज़्यादा है। और जैसे हम लोग gamma rays, X rays, UV rays, visible light, infrared, microwave, radio, मतलब गामा रेज से रेडियो वेव की तरफ मूव करेंगे तो जो वेवलेंथ है हमारा वो इंक्रीज़ करेगा और फ्रीक्वेंसी डिक्रीज़ करेगा। सो, यानी कि जैसे जैसे वेवलेंथ इंक्रीज़ करता है वैसे वैसे फ्रीक्वेंसी डिक्रीज़ करती है, और शॉर्टर वेवलेंथ होती है तो फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होती है। सिमिलरली अगर विजिबल बैंड की बात करें तो सबसे ज़्यादा वेवलेंथ जो होती है वो है वो रेड लाइट की होती है, ओके, और सबसे कम जो वेवलेंथ होती है वो वायलेट लाइट की होती है। सो ये सब चीज़ें आपको ध्यान रखनी है जब हम लोग आगे स्पेक्ट्रल सिग्नेचर, स्पेक्ट्रल रिफ्लेक्टेंस और जो स्पेक्ट्रल रेजोल्यूशंस, ठीक है, ये सब पढ़ेंगे तो उसमें इन्हीं सबको हम लोग कंसीडर करेंगे, वेवलेंथ्स को। अब जो हमने Electromagnetic Spectrum के बारे में देख लिया है, जो कि हम लोग आगे यूज़ करेंगे अगले वीडियोस में भी और इस वीडियो में भी। सो हम लोग Process या Stages of Remote Sensing देखते हैं। तो पहला स्टेप था हमारा एनर्जी सोर्स और illumination. Okay, Remote Sensing process में सबसे पहली रिक्वायरमेंट जो होती है वो होती है एक एनर्जी सोर्स का होना, ठीक है। और उस एनर्जी सोर्स की क्या कैरेक्टरिस्टिक होनी चाहिए कि उस एनर्जी सोर्स से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी निकलनी चाहिए, और वो जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी निकल रही है वो टारगेट, जो टारगेट है हमारा, जो चीज़ हमें सेंस करनी है वहाँ तक पहुँचनी चाहिए। ओके, और हमारे अर्थ के पास क्या सोर्स ऑफ एनर्जी है? Sun. Okay, sun is the earth's only form of heat. और जो सोलर एनर्जी है वो जो सन एमिट करता है, सोलर एनर्जी से कहते हैं, वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी के फॉर्म में ट्रैवल करती है। सो पहली कंडीशन तो हमारी फुलफिल हो गई कि जो हमारा एनर्जी सोर्स है वो तो हमें मिल गया, ठीक है। एनर्जी सोर्स क्या है हमारा? सन, और सन से जो एनर्जी निकल रही है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी के फॉर्म में ट्रैवल कर रही है। तो ये हो गया हमारा पहला Process, यानी पहला स्टेप, एनर्जी सोर्स और इल्यूमिनेशन। ओके, सेकेंड स्टेप जो है हमारा radiation and interaction with atmosphere. Okay, अब सन ने जो एनर्जी वो रेडिएट कर दी, ठीक। अब जब वो सन ने रेडिएट कर दी एनर्जी, वो तो वेव के फॉर्म में ट्रैवल कर रही है। अब जब वो ट्रैवल करेगी तो एटमॉस्फेयर के थ्रू ट्रैवल करना होगा उसको, because अगर वो कोई चीज़ स्पेस से आ रही है तो पहले एटमॉस्फेयर से होगी गुजरेगी तभी तो अर्थ सरफेस पे आएगी। सो जब वो अर्थ, अर्थ सरफेस पे आ रही होगी, एटमॉस्फेयर, एटमॉस्फेयर से ट्रैवल कर रही होगी, तब उस एनर्जी में, उस सोलर एनर्जी में कुछ पार्ट स्कैटर भी होगा, कुछ पार्ट एब्जॉर्ब भी होगा और कुछ पार्ट रिफ्लेक्ट भी होगा। जैसे कि हम लोग ने हीट बजट में पढ़ा है तो उसमें क्या बोला जाता है कि बहुत जो भी इनकमिंग सोलर रेडिएशन है अर्थ की, ठीक है, जो कि शॉर्ट वेव सोलर रेडिएशन है, उसका काफ़ी पोर्शन क्लाउड्स रिफ्लेक्ट कर देते हैं, काफ़ी पोर्शन जो है वो जो एटमॉस्फेयर में डस्ट पार्टिकल्स पड़े हैं या कुछ और वाटर वेपर पड़े हैं उनसे स्कैटर हो जाता है, या एटमॉस्फेयर में काफ़ी पोर्शन उस लाइट का एब्जॉर्ब होता है। उसके बाद फिर जब वो क्लाउड से पास होते हैं, जब वो सरफेस पे आते हैं तो काफ़ी पोर्शन रिफ्लेक्ट वहाँ से होता है, काफ़ी एब्जॉर्ब होता है, काफ़ी स्कैटर होता है। सो कुल मिला के ये देखा जाए, जब ये सोलर एनर्जी पास हो रही होगी जो सोर्स है और टारगेट के बीच में, तो उसमें काफ़ी सारा ये स्कैटरिंग, ये रिफ्लेक्टेंस और ये जो एब्जॉर्प्शन है, इसके Process होंगे। और एक चीज़ और, जब ये एनर्जी एक बार इनकमिंग वेव में आ रही है, ठीक है, जब एनर्जी सोर्स से टारगेट के बीच में आ रही है तभी इनकमिंग शॉर्ट वेव रेडिएशन है, ठीक, और जब ये वापस टारगेट से सेंसर के पास जाएगी, ठीक, तो फिर से ये लॉन्ग वेव फॉर्म में जाएगी। तो इसका मतलब कोई भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी सन से जो आ रही है उसको एटमॉस्फेयर में दो बार इंटरेक्शन करना है। एक बार जब वो सोर्स से टारगेट के पास आ रही है, जब सन से अर्थ सरफेस पे आ रही है, और सेकेंड बार जब वो सरफेस से, जब वो टारगेट से जो उसका रिफ्लेक्टेंस है जो वो सेंसर के पास जाएगी। ओके, स्कैटरिंग एक बहुत इंपॉर्टेंट Process है, उसको हम लोग देख लेते हैं थोड़ा डिटेल में। Scattering is a process by which small particles suspended in the medium of different indexes of refraction diffuse a portion of incident radiation in all direction. Scattering का सिंपल Meaning होता है बिखरना, ठीक। जब रेडिएशंस, जब सोलर एनर्जी एटमॉस्फेयर में ट्रैवल कर रही है तो उसे बहुत सारे डस्ट पार्टिकल्स हैं, वाटर वेपर हैं, गैसेस हैं, ओके, उनसे जब टकराएगी तब वो रेडिएशन जब टकराएगी तो वो अपना डायरेक्शन चेंज कर लेगी, बिखर जाएगी। Okay, that is known as scattering. Scattering का जो Process होता है इसमें एनर्जी का कोई ट्रांसफॉर्मेशन नहीं होता है, जैसे कि रिफ्रैक्शन और रिफ्लेक्शन में एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन होता है, लेकिन स्कैटरिंग में कोई एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन नहीं होता है। इसमें सिर्फ जो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ एनर्जी है, मतलब स्पेशल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ एनर्जी, उसका डायरेक्शन चेंज हो जाता है, उसका पाथ चेंज हो जाता है। स्कैटरिंग जो है उसको दो टाइप की होती है, सिलेक्टिव स्कैटरिंग और एक non selective scattering. Selective scattering जो होती है उसमें दो टाइप के होते हैं, एक रेले स्कैटरिंग जो कि अपर एटमॉस्फेयर में होती है, यानी 4.5 किलोमीटर के ऊपर, ठीक, जहाँ पर जो पार्टिकल्स हैं वो वेवलेंथ, जो रेडिएशन आ रही है, ओके, जो लाइट आ रही है उसकी वेवलेंथ से जो पार्टिकल का साइज़ है वो बहुत कम है, ठीक है। और ये पार्टिकल्स कौन से हो सकते हैं, these are atmospheric gases, okay. तो एटमॉस्फेरिक गैसेस से होने वाली स्कैटरिंग जो होती है वो रेले स्कैटरिंग होती है। और जो स्काई का कलर है ब्लू, ओके, और ये जो दिखता है स्काई का colour, this is due to Rayleigh scattering only. तो ये बहुत एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत से कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जाता है कि जो, अ, स्काई का कलर ब्लू है ये किस स्कैटरिंग से दिखता है, तो you have to take Rayleigh scattering. Second type की स्कैटरिंग है जो है माई स्कैटरिंग। माई स्कैटरिंग जो है ये लोअर एटमॉस्फेयर में, जो कि नीचा पार्ट है एटमॉस्फेयर में, एटमॉस्फेयर का, वहाँ पर होता है। और यहाँ पर जो पार्टिकल का साइज़ है, ये जो रेडिएशन की वेवलेंथ है उसके ऑलमोस्ट बराबर होता है, ओके, ऑलमोस्ट इक्वल होता है। और क्योंकि ये लोअर पार्ट ऑफ एटमॉस्फेयर में हो रहा है तो ऑब्वियसली बात है ये pollen grains, dust particles, smoke, इन सब चीज़ों से स्कैटरिंग हो रही होगी, यानी इन सब पार्टिकल से लाइट्स, अ, टकरा रही होगी और स्कैटर कर रही होगी। और जो माई स्कैटरिंग है इसकी वजह से जो क्लाउड्स का कलर वाइट है ये हम लोगों को दिखता है। ओके, सो अगर पूछा गया the colour of white, the white colour of cloud is due to which type of scattering, then you will take Mie scattering. Next is non selective scattering. इसमें ये तब होती है जब, अ, जो पार्टिकल्स का साइज़ है वो वेवलेंथ से काफ़ी बड़ा है, जो रेडिएशन आ रही है उसके वेवलेंथ से पार्टिकल साइज़ काफ़ी बड़ा है, तो इस केस में ये नॉन सेलेक्टिव स्कैटरिंग होती है। और ये किस वजह से हो रही है, जो वाटर ड्रॉपलेट्स, आइस फ्रेगमेंट्स या लार्ज डस्ट पार्टिकल्स पड़े हुए हैं एटमॉस्फेयर में, सस्पेंडेड हैं, उनकी वजह से ये नॉन सेलेक्टिव स्कैटरिंग होती है। तो रेले स्कैटरिंग होती है एटमॉस्फेरिक गैसेस की वजह से, माई स्कैटरिंग होती है पॉलन, डस्ट या स्मोक की वजह से, और नॉन सेलेक्टिव स्कैटरिंग होती है वाटर ड्रॉपलेट्स, आइस फ्रेगमेंट्स और लार्ज पार्टिकल्स जो प्रेजेंट है एटमॉस्फेयर में। तो ये तो हो गया हमारा स्टेप 2 यानी radiation and interaction with atmosphere, कि लाइट जब ट्रैवल करेगी एटमॉस्फेयर में तब वो स्कैटर, रिफ्लेक्ट और रिफ्रैक्ट और एब्जॉर्ब इन सब Process से गुजरेगी।
और इन ये प्रोसेस होने की वजह से जो स्पेक्ट्रल रिस्पॉन्सेज होंगे वो भी चेंज होंगे। इसीलिए हम लोग इसको पढ़ते हैं कि जब रेडिएशन का या एनर्जी का बिहेवियर चेंज होगा तो उनके द्वारा किए गए जो रिस्पॉन्स होंगे, ओके, जहाँ से वो रिफ्लेक्ट हुए हैं, जो सेंसर उनको रिकॉर्ड करेंगे वो भी चेंज होगा, वो भी ऑल्टर होगा। फोर्थ Process है, जो फोर्थ स्टेप है वो है इंटरेक्शन विद द टारगेट। जब लाइट अब सन से टारगेट की तरफ आ रही है, अब वो टारगेट से इंटरेक्ट करेगी। अब ये जो इंटरेक्शन होगा टारगेट पे, टारगेट से, तो ये जो टारगेट से इंटरेक्शन होगा, मान लीजिए टारगेट कोई पेड़ है या कोई हट है या कोई लैंड है, कोई ग्लेशियर है या कोई रिवर है, तो टारगेट्स तो अलग-अलग हो सकते हैं और हर टारगेट की प्रॉपर्टी भी अलग-अलग होगी और जो हर टारगेट की प्रॉपर्टी और हर वेवलेंथ से अलग-अलग बिहेवियर दिखाएगी। ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम लोग वाटर की बात करें तो वाटर का, वाटर में जो लॉन्गर वेवलेंथ है विजिबल लाइट की और नियर इंफ्रारेड रेडिएशन की, वो एब्जॉर्ब ज़्यादा होती है, ठीक, as compare to short visible wavelength. Okay, so इसकी वजह से जब जो शॉर्ट विजिबल वेवलेंथ है वो ज़्यादा रिफ्लेक्ट हो रही है, ओके, इसकी वजह से जो वाटर है वो टिपिकली ब्लू या ब्लू ग्रीन कलर, जब आप सैटेलाइट इमेज देखेंगे तो इस कलर का दिखता है। और अगर आप इंफ्रारेड स्पेक्ट्रम से देखेंगे तो वो जो है डार्कर दिखेगा। क्यों डार्कर दिखेगा? बिकॉज उसने सारी लाइट एब्जॉर्ब कर ली है। इंफ्रारेड एब्जॉर्ब करता है ज़्यादा वाटर जो है, और जो शॉर्टर वेवलेंथ है वो ज़्यादा रिफ्लेक्ट करती है। सो, इसका मतलब है हर टारगेट का जो इंटरेक्शन होगा, हर टारगेट का जो स्पेक्ट्रल सिग्नेचर होगा, स्पेक्ट्रल रिस्पॉन्स होगा, वो अलग-अलग होगा और अलग-अलग वेवलेंथ्स में भी अलग-अलग होगा। इस पूरे टॉपिक को हम लोग अलग से डिस्कस करेंगे, स्पेक्ट्रल सिग्नेचर, स्पेक्ट्रल रिस्पॉन्सेज के बारे में। ओके, सो जो अर्थ की बात करें तो 51% अगर हम लोग जो हमारे इस अर्थ सरफेस पे सोलर रेडिएशन आ रहा है वो टोटल 51% आ रहा है, ठीक है, 100% का। और इस 51% में इसको अगर हम 100% मान लें तो इसका 4% जो है ये वापस रिफ्लेक्ट बैक हो रहा है एटमॉस्फेयर में, और 47% जो है अर्थ सरफेस पे आर एब्जॉर्ब हो रहा है और फिर से री रेडिएट हो रहा है in the form of thermal infrared radiations. सारा खेल ये एब्जॉर्प्शन और रिफ्लेक्शन का ही होता है, ठीक। देखिए कुछ जो ऑब्जेक्ट्स होते हैं या कुछ सरफेसेस होते हैं वो अच्छे रिफ्लेक्टर्स होते हैं, ठीक, और कुछ जो ऑब्जेक्ट्स होते हैं वो अच्छे एब्जॉर्बर्स होते हैं। फॉर एग्जांपल आइस, आइस जो है ये अच्छा रिफ्लेक्टर है, वो जितनी भी लाइट आएगी, जितना भी एनर्जी आएगा उसको अच्छे से ज़्यादा रिफ्लेक्ट करेगा। और अगर उसकी जगह हम लोग कोई ब्लैक बॉडी ले लें या कोई सैंड ले लें या जो वेट है वो ज़्यादा एब्जॉर्ब करेगी एज़ कम्पेयर टू ज़्यादा रिफ्लेक्ट। सो ये जितना भी खेल सैटेलाइट Remote Sensing का है ये total is based on reflection and absorption. Okay, so so spectral reflectance क्या होता है? किसी भी ऑब्जेक्ट का स्पेक्ट्रल रिफ्लेक्टेंस वो होता है, मतलब ई एम आर का इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन का वो परसेंटेज ऑफ लाइट या वो परसेंटेज ऑफ पार्ट जो कि किसी ऑब्जेक्ट से रिफ्लेक्ट किया गया है, जो वापस चला गया है, ठीक है, इन अ स्पेसिफिक वेवलेंथ और अ स्पेक्ट्रल बैंड। और इसी स्पेक्ट्रल रिफ्लेक्टेंस या इसी रिफ्लेक्टेंस को अगर एक ब्रॉडर सेगमेंट में हम लोग एल्बिडो बोलते हैं, इसको हम लोग क्लाइमेटोलॉजी में पढ़ा था कि एल्बिडो क्या होता है, कि albedo is the amount of energy that is reflected back, that is reflected from a from the surface of the earth. तो जैसे ही टेबल बनी हुई है जिसमें लिखा है ब्लैक बॉडी का albedo zero percent, fresh snow का albedo seventy five percent to ninety five percent, fresh deep snow का रिफ्लेक्टेंस नाइन्टी परसेंट, या स्टबल फील्ड का रिफ्लेक्टेंस है zero point one five percent, zero to zero point one seven percent, sand का है zero point one eight to zero point two one. ये ज़ीरो पॉइंट टू वन को अगर आप हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये परसेंटेज में आ जाएगा। तो ये पूरी टेबल बनी हुई है कि इसमें कैसे रिफ्लेक्टेंस और कैसे एल्बिडो मैटर करता है। सो, अगर एल्बिडो ज़्यादा होगा, ठीक, तो इसका मतलब ज़्यादा रिफ्लेक्टिव होगा, ज़्यादा एनर्जी रिफ्लेक्ट होगी, और उसकी वजह से अगर एनर्जी ज़्यादा रिफ्लेक्ट हुई है तो वो ऑब्जेक्ट जो है वो ज़्यादा ब्राइट दिखेगा। ओके, जैसे कि मैंने आपको अभी बताया कि स्नो जो होती है, फ्रेश स्नो होती है, उससे सबसे ज़्यादा रिफ्लेक्ट होती है, सबसे ज़्यादा एनर्जी रिफ्लेक्ट होती है। इसकी वजह से अगर आप जो सैटेलाइट इमेजेस देखेंगे तो उसमें जितना भी ग्लेशियर पोर्शन होता है वो वाइट कलर का दिखता है, because energy सारी रिफ्लेक्ट हो गई है, और जितनी ज़्यादा एनर्जी रिफ्लेक्ट होगी उतना ज़्यादा इमेज ब्राइट होगा, उतना ज़्यादा उसका रिस्पॉन्स वाइट होगा। उसके बाद जो हमारा next process that is recording of energy by the sensors. Sensor क्या होता है बेसिकली? सेंसर एक ऐसी डिवाइस होती है जो कि हमारे रिमोटली ऑब्जेक्ट में, जैसे सैटेलाइट है या कोई प्लेटफॉर्म है या कोई एयरक्राफ्ट है, उसमें सेंसर लगा होता है जिसमें जो हमारी एनर्जी टारगेट से रिफ्लेक्ट या ट्रांसमिट होगी गई है वो रिकॉर्ड करता है, वो कैच करता है। ठीक है, तो मतलब जैसे हम लोग ने पिछले स्टेप्स देखे कि एनर्जी आ रही है फिर रिफ्लेक्ट हो रही है, तो ये जो एनर्जी रिफ्लेक्ट हुई है या स्कैटर हुई है, ये मतलब एक डिवाइस चाहिए जो उसको कैच करेगा, जो उसको कैप्चर करेगा। सो उसको कैप्चर करने के लिए हम लोग सेंसर्स का यूज़ करते हैं। सेंसर्स बेसिकली दो टाइप के होते हैं, एक्टिव सेंसर्स जो खुद की एनर्जी रेडिएट करते हैं, फॉर एग्जांपल रेडार्स, लिडार्स, ये सब खुद की एनर्जी रेडिएट करते हैं। और सेकंड is passive sensors जो दूसरी एनर्जी, मतलब जो नेचुरली अवेलेबल एनर्जी है उसको यूज़ करके Remote Sensing का Process करते हैं। ठीक, जैसे जितनी भी सैटेलाइट्स होती हैं इन सब में ये सब अर्थ की जो एनर्जी है, जो सॉरी सन की एनर्जी है, सन की सोलर एनर्जी, उसको यूज़ करके Process करती हैं। और फिर सेंसर्स बहुत टाइप के होते हैं मूवमेंट के हिसाब से, इनको हम लोग अलग से वीडियो बनाएंगे बनाएंगे जिसमें सेंसर्स और प्लेटफॉर्म डिस्कस करेंगे, उसमें डिटेल में डिस्कशन करेंगे। Next step is transmission, reception and processing. अब जो एनर्जी रिकॉर्ड की गई है सेंसर में, ठीक है, इसको जो ये, ये जो रिकॉर्ड की गई है ये तो एक रिस्पॉन्स है, ठीक, ये तो एक स्पेक्ट्रल रिस्पॉन्स है कि उस ऑब्जेक्ट ने कैसा बिहेव किया है। तो फिर जो जो एनर्जी रिकॉर्ड की गई है इसको इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में, ये इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में होती है, ठीक। उसके बाद इसको प्रोसेसिंग स्टेशन में भेजा जाता है, फिर वहाँ पर इस इलेक्ट्रॉनिक इमेज को डिजिटल या हार्ड कॉपी में कन्वर्ट किया जाता है ताकि फिर उसे फर्दर Processes हो सके। सो ये सिक्स Process था। Seven process is interpretation and analysis. जब इमेज Process होके आ गई है हमारे पास तो इमेज तो Process हो गई है, अब उसका क्या करें, ठीक, तो उसका एनालिसिस करते हैं, या तो विजुअली भी करते हैं या डिजिटली भी करते हैं। हम लोग अभी आगे पढ़ेंगे visual image interpretation, digital image interpretation, ये सारे टॉपिक्स अभी फुल फ्लैश टॉपिक्स हैं जिन पे वीडियोस बनाऊंगा मैं आगे।
तो विजुअल इमेज इंटरप्रिटेशन में होता है कि हम लोग इमेज को देख करके बस क्या उसके जिस एरिया का हम लोगों ने स्टडी किया है उसके बारे में बता सकते हैं, उस पर्टिकुलर एरिया का साइज़, टेक्सचर, ठीक है, शेडो, ये सब देख करके हम लोग जब इंटरप्रेट करते हैं उस एरिया को, उसको हम लोग विजुअल इमेज इंटरप्रिटेशन कहते हैं। और जब किसी चीज़ को, किसी इमेज को हम लोग डिजिटली कंप्यूटर्स को यूज़ करके या डिजिटल प्लेटफॉर्म्स को यूज़ करके हम लोग उसका इंटरप्रिटेशन करते हैं, then it is known as digital image interpretation. Okay, तो ये तो होगा हमारा interpretation and analysis. Next and last step is application part. तो इमेज तो इंटरप्रेट कर ली, इमेज तो हमने बना ली, अब इस जो हमने डेटा कलेक्ट किया है इसको हम लोग यूज़ करते हैं जब पॉलिसी मेकिंग में, प्लानिंग में, या इसका जो अप्लाइड पार्ट होता है उसको हम लोग एप्लीकेशन पार्ट में काउंट करते हैं। जैसे हमने किसी भी एग्रीकल्चरल एरिया का, अ, Remote Sensing से डेटा तो निकाल लिया, इमेजेस तो निकाल ली, अब उस इमेज को यूज़ करके उसका क्रॉप यील्ड, ठीक है, उसका सॉइल मैनेजमेंट या उसका कितना सॉइल फर्टिलिटी है या उसका क्रॉप्स का ग्रोथ कैसा है, उसको एनालाइज और इंटरप्रेट करने के लिए उसका, ये उसका अप्लाइड पार्ट हो गया। ओके, तो application part is the last portion, last part of last stage of this process, जिसमें हम लोग ने जो भी डेटा कलेक्ट किया है उसको हम लोग एप्लीकेशन Process में, प्रॉब्लम सॉल्विंग Process में और साइंटिफिक स्टडीज़ में यूज़ करते हैं। So this was all about the process of remote sensing. इसके बाद हम लोग और भी Remote Sensing के टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे एक एक करके, ठीक है। सो अगर इसमें कोई भी कन्फ्यूजन, कोई भी डाउट, कोई भी क्वेरी हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दीजिएगा। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को दबाइएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, ना पसंद आए तो डिसलाइक करिएगा। ज़रूर से ज़रूर मेरे Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिए, जिस, जिसमें मैं डेली क्विज, क्वेश्चंस, इन्फॉर्मेशन भेजता रहता हूँ। और thank you for watching and Jai Hind.